सो हेलो गुड मॉर्निंग मैं रोमियो अपने यूट्यूब चैनल से। तो जी आज बताऊँगा मैं आपको कि इस बार कैसी रही फ़सल हमारे पलम की, जो आप मेरे पीछे देख सकते हैं पेड़ पलम का। आज ना एक तो धूप भी आज बड़ी अच्छी लगी है और मौसम थोड़ा थोड़ा बादल वाला है। ये है जी कुछ प्लांट मेरे सनी साइड में रेड ब्यूट के। तो आज है जी चार अप्रैल आपका। तो बताऊँ मैं आपको कि हमारे यहाँ कैसी सेटिंग हुई है रेड ब्यूट में। तो जी मौसम ना ठंडा गर्म होता रहा तो इस चक्कर में आप देख सकते हैं कि जो फ्रूटिंग कुछ है वो कुछ छोटी है, कुछ बड़ी है, कुछ और बड़ी होगी। तो ये है जी अपना रेड ब्यूट। इस बार की सेटिंग आपको दिखा रहा हूँ मैं। तो दाना देखो आपका कितना बड़ा हो चुका है रेड ब्यूट। फ़सल अच्छी है कुल मिला के। जहाँ पे चार है वहाँ चार, जहाँ पे पाँच है वहाँ पाँच। तो इसमें से भी शायद एक दो ड्रॉप हो जाए, क्योंकि ना थोड़े पीले पड़े हुए हैं। बाकी साइज़ वाइज जो बड़ा हो गया है वो तो सक्सेस ही है। मौसम ना थोड़ा गड़बड़ हो गया है क्योंकि ठंड कुछ ज़्यादा बड़ी हुई है, तो इस चक्कर में इनमें फ्लावर जो है वो बड़ा लंबे टाइम तक रहा। तो मुझे ना फुल होप थी शायद इस बार जो है फ़सल कम हो, तो नहीं, जिस तरह से लग रहा है फ़सल कुल मिला के आ गई। अभी दाना देखो छोटा है पर नहीं, जो है वो अच्छा है। और ये दाने देखो, ये है फ़र्स्ट फ्लावरिंग के, जो कितने बड़े हो चुके हैं ये वाले। कुल मिला के गेम अच्छे वाली है, जहाँ भी देखें आप फ़सल आपको दिख ही रही है। ये है जी अपना रेड ब्यूट एलिवेशन, जहाँ ये लगा ये है जी बासठ सौ और तिरसठ सौ के बीच में, क्योंकि खेत ना सीढ़ी नुमा है तो ड्राई जोन है, बाकी यहाँ कुछ नहीं हो रहा है, तो इस चक्कर में लगाया था मैंने रेड ब्यूट पलम। और इसमें ना अब हम थोड़ा सा जिंक और बोरोन का एक स्प्रे मारेंगे ताकि जो ये डंठल है ना इसके, देखो ये स्ट्रॉन्ग है, साथ में एक फंगी साइड। तो जी हंड्रेड प्लस प्लांटेशन है इस लोकेशन में मेरी इस क्वालिटी की। और फ़सल वाइज इस बार सैंपल मैक्सिमम प्लांट में आ गया है। अभी दाना जहाँ पे ना थर्ड फ्लावरिंग हुई है बाद वाली, तो वहाँ पे भी दाना थोड़ा छोटा है।
पिछले साल जो है ओनली 53 दाने लगे थे, इस बार शायद एक रेट भर निकल जाएगा। तो जी ये है जी red beaut third year plantation पूरा हो गया, फोर्थ ईयर में एंटर। बाकी ये देखो फ़र्स्ट सेटिंग का दाना और अभी लास्ट में कहीं फूल। ये देखो कितने कितने बड़े हो गए हैं कोई दाने। तो हाँ तो इस बार रखा है जी मैंने एक क्रेट कर हो जाए रेड ब्यूट दाने की। बाकी जी ये देखो, ये ना, ये जो मुड़ रही हैं थोड़ी थोड़ी पत्तियाँ तो इसके लिए ना एक फंगी साइड ज़रूर करना कोई भी। ये एक वायरस होता है तो इस चक्कर में ना ये बढ़ता रहता है। अब इतना डीपली मुझे नॉलेज नहीं है कि उसका नाम क्या है उस वायरस का, पर उसमें ये आगे पीछे ना बढ़े तो उसमें एक फंगी साइड करके यहीं पे रुक जाता है। कर्व लीव्स जो होती है ना तो ये है जी एक अपने यहाँ पे, जहाँ पे आपको ग्रीनरी दिख रही है जी ऑर्चर्ड फीलिंग पलम की, हंड्रेड प्लस पलम इस लोकेशन में। बाकी ग्रोथ रेट सक्सेसफुल और क्वालिटी वाइज प्लांट बड़ा मस्त चला है। तो अगर आपके भी कहीं ड्राई जोन एरिया में जहाँ पे आपका कोई भी प्लांट नहीं उठ रहा है तो वहाँ आप लगा सकते हैं पलम। तो बाय गाइस, ये था आपके लिए मेरे एक छोटा सा वीडियो। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट। अगर आप नए हैं मेरे इस यूट्यूब चैनल में तो प्लीज़ सब्सक्राइब my channel. मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और वार्तालाप के साथ। बाकी हाँ, जो नॉलेज हम शेयर करते हैं वो पहले हम खुद एक्सपेरिमेंट करते हैं या कहीं कुछ हमने पढ़ा होता है तो वो चीज़ हम आपसे शेयर करते हैं। तो मिलते हैं, बाय बाय।